दोस्तों, नमस्कार और मेरा नमस्कार। आज मेरे अनन्य मित्र, समाज सुधारक, जनकवि अदम गोंडवी की तिहत्तरवीं जन्म जयंती का दिन है। उनका जन्म 22 अक्टूबर 1947 को गांव आटा, पूरे गजराज सिंह, ब्लॉक परसपुर, जिला गोंडा, उत्तर प्रदेश में हुआ था और महापलायन 11 दिसंबर 2011 को हुआ लखनऊ के एक अस्पताल में। अंतिम दिनों तक मेरी उनसे बात होती रहती थी फ़ोन पर। हमारे आदरणीय कवि श्री उदय प्रताप सिंह जी ने उनकी बहुत देखभाल की, कवियों ने की, लेकिन बीमारी लगभग असाध्य हो गई थी तो चले गए। लेकिन वे जीवन भर देश की असाध्य बीमारियों पर कलम चलाते रहे, इसलिए सदा अमर रहेंगे। उन्होंने लिखा था कि खुदी सुकरात की हो या कि हो रूदाद गांधी की, सदाकत जिंदगी के मोर्चे पर हार जाती है और फटे कपड़ों में तन ढांके गुजरता हो जहां कोई, समझ लेना वो पगडंडी अदम के गांव जाती है। गोंडा में उन्होंने मुझे अपने गांव जाने वाली पगडंडी दिखाई थी। किसी कार्यक्रम के लिए सीधे मंच पर पहुंचना था, इसलिए मेरे इसरार के बावजूद मुझे अपने घर नहीं ले जा पाए। मेरे घर तो अनेक बार आए, अनेक कार्यक्रमों में उनसे मुलाकात होती थी। बहरहाल, हिंदी ग़ज़ल में सामाजिक राजनीतिक चेतना की चिंगारी तो दुष्यंत ने लगाई थी, लेकिन अपनी ग्रामीण पृष्ठभूमि के साथ अदम ने ग़ज़ल में विस्फोट कर दिया था। खरी बात सीधे सीधे कही, बिना लाग लपेट के। अब जब तुम्हें लाज नहीं है तो हम भी लिहाज क्यों करें, इस अंदाज में वो कहते हैं कि जितने हराम खोर थे कुर्बो जवार में, प्रधान बन के आ गए अगली कतार में, और दीवार फांदने में यूं जिनका रिकॉर्ड था, वे चौधरी बने हैं उम्र के उतार में। और एक और बारीक शेर देखिए निरीक्षण की क्षमता का, कि जब दस मिनट की पूजा में घंटों गुजार दें, जब दस मिनट की पूजा में घंटों गुजार दें, समझो कोई गरीब फंसा है शिकार में। उनकी रचनाएं उत्तेजित करती हैं, आंदोलित करती हैं।
महज कक्षा पाँच पास अदम दिल्ली लखनऊ आते जाते रहते थे, लेकिन अपनी पूरी जीवनचर्या शहरी जगर मगर से दूर गोंडा में रहकर गांव कस्बों की समस्याओं की अगर मगर में ही बिताया करते थे। उनकी गज़लें शोषितों, वंचितों, उपेक्षितों की पंक्ति में खड़े अंतिम व्यक्ति की पीड़ा को व्यक्त करने में हमेशा सफल रही है। हर कोई उस पीड़ा को पढ़कर सुकून नहीं पा सकता, डर लगेगा, पर उससे विमुख भी नहीं हो पाएगा। बार बार चाहेगा कि उसको जाने। वे कड़वी विडंबनाओं के डिम्ब में जाकर सच्चाई निकाल लाते थे और बेबाकी से कहते थे, जैसे कोई आत्मस्वीकार कर रहा हो, करो क्या करोगे, चोरी न करें, झूठ न बोलें तो क्या करें, चोरी न करें, झूठ न बोलें तो क्या करें, चूल्हे पे क्या उसूल पकाएंगे शाम को। उनके लेखन में एक बाध्यता थी, उनको लिखना ही था, क्योंकि दृश्य ऐसे दिखाई देते थे। वो बाध्यता देखिए, लेखन की बाध्यता दृश्यों में छिपी हुई थी। घर के ठंडे चूल्हे पर अगर खाली पतीली है, घर के ठंडे चूल्हे पर अगर खाली पतीली है, बताओ किस तरह लिख दूं, धूप फागुन की नशीली है। तो सुरा सुराही, मदहोशी, मैखाना, ये उनकी गज़लों के बिंब नहीं थे। उनकी गज़लों में प्रश्न चिन्हों की कतार बड़ी लंबी खड़ी होती थी। प्रश्न चिन्ह भी नहीं होते हैं वहां तो हालात का वर्णन ऐसा होता है कि बिना सवालिया निशान के सवाल खड़े हो जाते हैं। रिश्वत को हक समझ के जहां ले रहे हों लोग, रिश्वत को हक समझ के जहां ले रहे हों लोग, है और कोई मुल्क तो उसकी मिसाल दो। अब यहां कोई सवालिया निशान नहीं है, पर सवाल तो है। औरत तुम्हारे पांव की जूती की तरह है, <laughs> जब बोरियत महसूस हो घर से निकाल दो। कोई प्रश्नवाचक चिन्ह यहां भी नहीं है, पर व्यंग्य की जूती तो है। चीनी नहीं है घर में, लो मेहमान आ गए, महंगाई की भट्टी में शराफत उबाल दो। अब सवालिया निशान लगाने हैं तो मेहमान लगाते रहेंगे, और मोहब्बत भी तो भरे पेट की उत्तरजीविता है। उनके अनुसार, शबनमी ओठों की गर्मी दे न पाएगी सुकून। शबनमी ओठों की गर्मी दे न पाएगी सुकून, पेट के भूगोल में उलझे हुए इंसान को। देखिए कितनी पैनी नज़र, बहुत पैनी नज़र थी अदम भाई की, बड़ी पैनी लेखनी थी उनकी। एक पैना था उनके पास। पैना जानते हैं क्या होता है, किसे कहते हैं? पशुओं को काबू करने वाली एक छड़ी होती है जिसके आगे कील भी लगी होती है, तो पैना लगाते थे जहां भी उनको मानव योनि में पशु दिखाई दे जाए। इसके अलावा इंसानियत के जज्बे के साथ देखिए कितनी सादगी से एक ज़रूरी बात कही है। हिंदू या मुस्लिम के एहसासात को मत छेड़िए, हिंदू या मुस्लिम के एहसासात को मत छेड़िए, दफन है जो बात अब उस बात को मत छेड़िए। गलतियां बाबर की थीं, जुम्मन का घर फिर क्यों जले, ऐसे नाजुक वक्त में हालात को मत छेड़िए। छेड़िए छेड़िए एक जंग मिलकर, छेड़िए एक जंग मिलजुल कर गरीबी के खिलाफ, छेड़िए एक जंग मिलजुल कर गरीबी के खिलाफ, दोस्त मेरे मजहबी नगमात को मत छेड़िए, दोस्त मेरे मजहबी नगमात को मत छेड़िए। उनका हर शेर एक दृश्य दिखाता है आपको, आपको झकझोरता है, आपको सलाह भी देता है। तो उन्हीं के कुछ जुमलों को पिरोते हुए मैंने आज गज़ल नुमा कुछ कहा है। आज के दिन गोंडवी जी के पुत्र आलोक कुमार सिंह, उनके भाई श्री केदारनाथ सिंह और उनकी ही विधा को आगे बढ़ाने वाले उनके भतीजे, जो अपने आप को ख़तरनाक कवि कहते हैं अपने चचा की तरह, दिलीप कुमार सिंह, ये मुझे अपने समीप समझते हुए सुने। अर्ज करता हूं, अदब को अदब को आंसुओं की सिसकती सी अंजुमन तक ले गए थे, अदब को आंसुओं की सिसकती सी अंजुमन तक ले गए थे, अदम तुम भूख के एहसास को शेरो सुखन तक ले गए थे। फंसी थी जुल्फ अंगड़ाई तबस्सुम चांद आईने में मुद्दत से, फंसी थी जुल्फ अंगड़ाई तबस्सुम चांद आईने में मुद्दत से, तुम ही तो गज़ल को भूखे तड़पते आर्त जन तक ले गए थे।
और जो उनसे मिले हैं उन्हें पता है कि बड़े मृदु, सौम्य, स्मितपूर्ण, मितभाषी, सरल थे अपने जीवन में। गज़ल को मगर तुम दमदार गाली के वज़न तक ले गए थे। और एक शेर आपको याद आ जाएगा कि भुनी काजू भुनी काजू जहाँ चखना पकौड़ों की जगह इफरात में रखी, भुनी काजू पकौड़ों की जगह, चखना पकौड़ों की जगह इफरात में रखी, विधायक सदन में ड्यूटी फ्री के आचमन तक ले गए थे। विधायक सदन में ड्यूटी फ्री के आचमन तक ले गए थे। कितने ही संचालक उनके अशार इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि असर करती तुम्हारी शायरी फौरन सभी शेयर किया करते। असर करती तुम्हारी शायरी फौरन सभी शेयर किया करते, गज़ल को सबके एहसासात के आवागमन तक ले गए थे। गज़ल को सबके एहसासात के आवागमन तक ले गए थे। अदम तुम भूख के एहसास को शेरो सुखन तक ले गए थे। अदम गोंडवी साहब, जब तक भूख, गरीबी, बेरोजगारी हैं, इंसान दुखी है, वो सुखी, सुंदर और शोषण मुक्त नहीं होता। आप याद आते रहेंगे और उसके बाद और ज्यादा याद आएंगे, क्योंकि लोग सोचेंगे अरे ऐसा भी होता था। मैं आपको आज हृदय से प्रणाम करता हूं।